मेहनत करने वालों की कभी हार नहीं होती, मेहनत करने वालों की कभी हार नहीं होती। हेलो एवरीवन, welcome back. कैसे हैं आप लोग डियर स्टूडेंट्स? आज के इस वीडियो में हम आप लोगों को अपनी तरफ से लास्ट इंस्ट्रक्शन देने वाले हैं जो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल होने वाले हैं। सो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर से ज़रूर सुन लीजिएगा। अगर आप भी कल Polytechnic Entance Exam देने जा रहे हैं, अगर आप यूपी Polytechnic Entance Exam देने जा रहे हैं, तो ये वीडियो आपके लिए बहुत ही ज़्यादा हेल्पफुल और बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाला है। फर्स्ट ऑफ ऑल हम अपने सभी के सभी डियर स्टूडेंट्स को ऑल the best बोलते हैं। आप बिल्कुल टेंशन मत करिए, हम लोगों ने इतनी मेहनत की, नहीं तो बताइएगा यार, हमने तो पूरा जी जान लगा करके आपके साथ मेहनत की है। और मुझे तो डियर स्टूडेंट्स ऐसा फील हो रहा है कल आपका एग्ज़ाम नहीं है, मेरा एग्ज़ाम है। अगर आपका एग्ज़ाम अच्छा नहीं होगा तो मेरा भी अच्छा नहीं होगा, मीन्स आपका एग्ज़ाम अच्छा होगा तभी मेरे लिए अच्छा होगा। मीन्स ऐसी फीलिंग मेरे साथ आ रही है, मैं रियल में आपके साथ बोल रहा हूँ, मतलब ऐसे कुछ बनाया नहीं है मैंने कि मतलब इस तरीके से एक्टिंग नहीं कर रहा हूँ, मैं रियलिटी बता रहा हूँ। एकदम दिल से फीलिंग ये आ रही है कि जैसे लग रहा है मेरा कल पेपर है। तो आपको हम ये कहना चाहेंगे बच्चों कि सबसे पहले आप एकदम देखो, परीक्षाओं को हमेशा त्यौहार की तरह मनाइए। जितना देखो, आज मैंने जब सुबह का एक वीडियो डाला उसमें बोला कि बच्चों को जिस जिस टॉपिक में प्रॉब्लम हो हमारे साथ शेयर करें। इंपॉर्टेंट वीडियो ध्यान सुन लीजिएगा बच्चों, उसमें कई सारे टॉपिक्स निकल के आए। फिर मैंने सोचा कि इतने सारे टॉपिक्स को हम कवर नहीं कर सकते, किसी की बात करें किसी की ना करें, तो एक दिन में इतने सारे टॉपिक्स ना तो पढ़ाना पॉसिबल है। और आप लोगों ने स्टार्टिंग से ही सुनते हुए आए हैं, आप लोग ये सुने हैं कि एग्जाम के एक दिन पहले आपको रिवीजन करना चाहिए, कुछ नया पढ़ने का प्रयास नहीं करना चाहिए। तो सबसे पहली चीज़ यह है बच्चों की अभी आपके पास दो तीन घंटे का जो टाइम बचा है, जो कुछ भी आप लोगों ने पढ़ा है, जो हम लोगों ने दंगल की सीरीज पढ़ी है, उसमें अगर कोई वीडियो छोटा है, छूट गया है, आप लोग उसको नहीं पढ़ पाए हैं तो उसको आप लोग देख लीजिए। मीन्स केवल रिवीजन करना है, कुछ नया करने का आपको प्रयास नहीं करना है। और आप सक्सेस होंगे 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 होंगे, तय है यार होंगे, क्योंकि आपने मेहनत की है और मेहनत करने वाले को कभी हार नहीं होती है। अब आप इंपॉर्टेंट इंस्ट्रक्शन को ध्यान दीजिए। नंबर पहली चीज़ बच्चों कि मॉर्निंग में आप लोग जब जाइएगा तो बढ़िया से टाइम से आप लोग पहुँचिएगा। प्रवेश पत्र वगैरह जो कुछ भी डिटेल आपको लेकर के जाना है वो मैंने एक वीडियो के माध्यम से आपको डिस्कस करके बता दिया था। अगर आप लोगों ने इस वीडियो को नहीं देखा, डिस्क्रिप्शन में मैं लिंक दे दूंगा, उस वीडियो को आप लोग देख लीजिएगा। अगर किसी की फोटो वगैरह गलत है, गड़बड़ है, इधर उधर हो गई तो आप टेंशन मत लीजिए, आप अपने साथ आईडी कार्ड और फोटो लेकर के जाएंगे, आपको पेपर देने को मिलेगा, वहाँ कोई समस्या नहीं होगी। ठीक है बच्चों, कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। आप आराम से ना, आप चोरी करने नहीं जा रहे हो यार, आप जाओ वहाँ पर जो टीचर्स होंगे उनसे रियली आराम से बात करो, आपको कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। ठीक है, ये तो बात हो गई मॉर्निंग में आप टाइम से निकलेंगे। अगली बात, आपको एग्जाम हॉल में क्या-क्या चीज़ें ध्यान देनी है उसको सुन लीजिए। मैं स्टार्टिंग से बोलता हुआ आया हूं कि यूपी Polytechnic Entance Exam में निगेटिव मार्किंग है। मैं फिर बोल रहा हूं बच्चों, निगेटिव मार्किंग है। तो देखो, एकदम कड़वा सच बोलने जा रहा हूं, खूब ध्यान से सुन लीजिएगा मेरे प्यारे बच्चों।
अगर आपको 10 क्वेश्चन आ रहा होगा ना, अगर आपको 10 क्वेश्चन आ रहा होगा मेरे प्यारे बच्चों, 10 क्वेश्चन करके आइएगा, ग्यारहवां टच मत करिएगा, प्लीज मत करिएगा। आपका 10 पे सिलेक्शन हो जाए अगर होना होगा तो, क्योंकि अगर आपको 10 ही क्वेश्चन आ रहे हैं इसका मतलब यह है कि पेपर टफ बना है यार, और टफ बना हुआ है तो आपका जो कंपटीटर है वो भी दस ग्यारह क्वेश्चन ही कर पाएगा। कहने का मतलब समझ में आ रहे हो आप लोग? नहीं तो होता क्या है, आपने डिफरेंट डिफरेंट वीडियो से देख लिया और हमने भी आपके साथ ये शेयर कर दिया कि भाई आपको गवर्नमेंट कॉलेज पाने के लिए इतना नंबर आपका आना चाहिए, इतना क्वेश्चन आपको करेक्ट करना है। चलो किसी ने बता दिया कि 50 क्वेश्चन जब आप करेक्ट करेंगे तब जाकर के आपको गवर्नमेंट कॉलेज मिलेगा, और वहां आप गए तो आपको तीस ही क्वेश्चन आ रहा था, तो आप सोचे कि यार मुझे गवर्नमेंट कॉलेज मिलने से रहा, इससे अच्छा है कि हम लाओ बीस तुक्का मार लें, हो सकता है सही हो जाए, मेरी किस्मत साथ दे दे। नहीं स्टूडेंट्स, वहीं आप लोग गलती कर देते हो। अगर आपको तीस क्वेश्चन आ रहा होगा तो आप तीस करके आएगा, इतिहास बदलते समय नहीं लगता है। इस चीज पर कभी मत फोकस करिएगा। जो कुछ भी हम आपको बताए हैं या कहीं से भी आप लोगों ने जाना है, बस इतना मान के चलिएगा वो डिपेंड करता है हर साल, क्योंकि ऐसा कोई पासिंग मार्क पॉलिटेक्निक में डिसाइड नहीं है। सुन लीजिए हमारी बात को, कहीं पर भी कोई पासिंग मार्क डिसाइड नहीं है कि आप इतना नंबर पाएंगे तभी पास होंगे। वो मेरिट अप एंड डाउन हो सकती है, उसकी जो रैंक बनती है वो अलग अलग हो सकती है, वो डिपेंड इस बात पर करती है कि पेपर कैसा आया है। तो कुल मिलाकर के एक निष्कर्ष बस इतना बताना चाहूँगा यार, अगर दस आ रहा होगा दस करके आना, बीस आ रहा होगा बीस करके आना, पचास आ रहा होगा तो पचास करके आना। एक भी क्वेश्चन, एक भी क्वेश्चन तुक्का मारने से पहले मेरा ये चेहरा याद कर लेना, मुझे याद कर लेना और अपने हाथ को कंट्रोल कर लेना। आप पेपर में जाकर के जब बैठोगे तो आपके पास समय बचेगा। आप अपने बगल वाले दोस्त से पूछने का प्रयास बिल्कुल मत करिएगा, ना किसी से पूछिएगा ना किसी को बताइएगा। प्लीज़ प्लीज़ प्लीज़, अगर आपका पक्का मित्र आपके बगल बैठा हुआ है ना, फिर भी आप, मैं क्यों नहीं करना चाहिए वो सब अब टाइम नहीं है आपके साथ डिस्कस करने के लिए। अगर आप मुझे अपना गुरु मानते हैं और आपको लगता है, देखो मैं टीचर नहीं बनना चाहता हूँ, मैं यूट्यूबर नहीं बनना चाहता हूं, मैं एक गुरु, जो हमारे भारतीय संस्कृत की परंपरा है ना, उस गुरुत्व के भाव को हम जागृत करना चाहते हैं और वो आपको अच्छी और सच्ची बातें हम आपके साथ शेयर करना चाहते हैं। तो अगर आपको लगता है कि हम आपको दिल से पढ़ाए हैं, दिल से आपके सारी बातें किए हैं, तो ये दोनों की दोनों बातें हमारी ज़रूर से ज़रूर नोट कर लीजिएगा। नंबर पहला, आप तुक्का मत लगाइएगा। दूसरी चीज़ बच्चों, ना किसी से हेल्प लीजिएगा ना किसी को हेल्प दीजिएगा। क्वेश्चन पेपर जितना आएगा उतना करके शांति से बैठ जाएगा। बाकी ओएमआर सीट कैसी भरनी है, उसमें आपको क्या सावधानी बरतनी है, वो सब चीज़ें आपको पता है, आपको पता है, उसके बारे में ज़्यादा डिस्कस करने की जरूरत नहीं है। हाँ, इतना बोलेंगे कि जब आपको बुकलेट मिलेगी, जब आपको ओएमआर सीट मिलेगी, दोनों के पीछे इंस्ट्रक्शंस लिखे रहते हैं। मैक्सिमम स्टूडेंट्स इंस्ट्रक्शंस को नहीं पढ़ते हैं। सबसे पहले पेपर में दिए गए इंस्ट्रक्शन को एक तरफ से पढ़ लीजिए, ओ सीट में दिए गए इंस्ट्रक्शन को एक तरफ से पढ़ लीजिए, सारी डाउट्स आपके क्लियर हो जाएंगे, किसी और से आपको पूछने की जरूरत नहीं पड़ेगी। आशा करते हैं बच्चों ये दो मूल मंत्र मैंने आपको बताया है जो सिलेक्शन में सबसे बड़ी सहभागिता निभाएगा आपके लिए। नंबर पहला, तुक्का नहीं लगाना है। नंबर दूसरा, ना किसी से हेल्प लेनी है ना किसी को हेल्प देनी है, अपना करना है, अपना करना है। एक घंटे में पेपर खत्म हो जाएगा, आराम से रिलैक्स होकर के बैठ जाइएगा। न्यूमेरिकल्स मैथ्स के हैं उसको सॉल्व करते रहिएगा, सॉल्व करने पर कोई क्वेश्चन आ जाएगा तभी उसको करिएगा बच्चों, तुक्का मत लगाइएगा, तुक्का मत लगाइएगा। ये मान के चलिए कि आप जितना क्वेश्चन करके आएंगे उतना आपका सही होना चाहिए। यही बातें हम आपके साथ शेयर करना चाहते थे डियर स्टूडेंट्स। तो आशा करते हैं कि आप लोग मेरी बातों से सहमत होंगे और अगर मुझे अपना गुरु मानते होंगे तो मुझे ये विश्वास देंगे, इसी वीडियो कमेंट्स में जाकर के बोलेंगे कि हाँ सर ये दोनों बातें हम ज़रूर से ज़रूर करेंगे, तुक्का नहीं लगाएंगे। अगर डियर स्टूडेंट्स माइनस मार्किंग ना होती ना तो मैं आपको तुक्का लगाने का भी तरीका सिखाता। जैसे बिहार में नहीं है, मैं उनको तुक्का लगाना सिखाऊंगा, लेकिन आपको तुक्का लगाना मैं नहीं सिखाऊंगा, क्योंकि यही सत्य है। मैं एक मैथ्स का टीचर हूं और मुझे पता है कि जब चार ऑप्शन होते हैं बच्चों तो तुक्का लगाने पर क्वेश्चन के करेक्ट होने केवल one by four means twenty five percent question, twenty five percent chance होता है क्वेश्चन करेक्ट होगा और पचहत्तर परसेंट चांस होता है क्वेश्चन रॉन्ग हो जाएगा यार। तो पच्चीस परसेंट पे कौन सा रिस्क लेता है, कोई रिस्क लेगा क्या? अरे पास मार्क भी तैंतीस परसेंट होता है, तो तुक्का लगाने का कोई मतलब नहीं है। कहाँ तक भगवान साथ देंगे, कहाँ से आपको कोई देवता, कोई अल्लाह, कोई कौन से, कोई कैसे हेल्प करेगा भाई, नहीं कर पाएंगे ना वहां पर। आप पच्चीस परसेंट पे क्यों आप तुक्का लगा रहे हो? समझ गए मेरी बात को? तो मुझे कमेंट्स में जरूर बताना बच्चों कि आप ये दोनों चीज़ें करोगे या नहीं करोगे। ठीक है बच्चों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। ठीक है, तब तक के लिए शानदार रहिए। कल आपके एग्जाम के बाद आपको एक वीडियो मिलेगा, वह बहुत ही मज़ेदार होगा और हम लोग मस्ती से उसको सेलिब्रेट करेंगे और आप उसमें अपना अनुभव मेरे साथ शेयर करिएगा। तो और बिल्कुल टेंशन मत लीजिए, जाकर के पेपर दीजिए, आपका सिलेक्शन होगा होगा होगा, हंड्रेड परसेंट श्योर है। तो dear students all the best, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो के साथ। तब तक के लिए शानदार रहिए और जाकर के एग्जाम दीजिए।